वेल्कम एक स्वाइब करता हूं में आपके अपनी चैनल पर के विश्ट्री के टॉपिक एक इंपॉर्टन टॉपिक है फ्रेंड लिच एड्चॉप्शन आइसो थर्म देखे आइसो थर्म के वारे बात करने वाले हैं सबसे पहले सब थर्म का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा ग आपको कोई चीज रटने नहीं पड़ेगी तो आपको समझना बहुत जरूरी होता है तो आपको कहीं मज जाएगा वीडियो को लास तक जरूरी देखे स्टार्ट करते हैं वीडियो लंबाना करते हुए तो सबसे पहले बात करते हैं कि वाट इसोप्शन आइसोफम तो दि सब्सक्राइब जिसको X upon M पुरते हैं and equilibrium pressure of the adsorbent at a constant temperature is called adsorption isotherm तो इसके द्यान देना adsorption isotherm क्या होता है उम्मीद करता है आप लोगों ने clearly समझ दिया होगा कि इसको adsorption isotherm बोलते हैं चुकि X upon M versus TK वीजमें टेपरचर को constant डगा देहा रहा है that is called adsorption isotherm देखें यहां पर तीन रिजन है A, B और C यह तीनों रिजन की बात करेंगे आप लोगों होजे तो तीनों रिजन की बात करने में आप लोगों समझ में आएगा कि यह adsorption isotherm एक्शन भाग कैसे करता है यहां पर यह होता लोग प्रेशर रिजन है यह जो प्रेशर इससके यह प्रेशर युज फोचनल टुब चैरी एक्स हने में इस दैके प्रपोर्शन भू अप्रोक्षिमित ऐसा दीगए है, यह इसा को फॉलोग करता है इसलिए यहांकर लोग प्रेशर दीन में है, क्या होता ही है कि जब फ्रेशर का होता है तो वहां परılar कि जो कि लिए प्रेशर के डिर्टी प्रॉच्न करेंगे तो लोग रिजन में बढ़ता जाता है टिर्टीन प्रेश्र और एक गाता है इंटर्विन प्रेश्र और एक रहता है high pressure तो दोनों में बात कर लेते हैं high pressure की बात करते हैं उसी reason में है last में एक्चो में क्या होता है कि एक limit होती है मैं कितना pressure बढ़ाऊं किसी भी gas को adsorb कराने के लिए उसके limit होती है अगर आप extra pressure apply कर देंगे, high pressure apply कर देंगे, तो एक limit ऐसी आएगी कि adsorption की rate constant हो जाएगी, means आप कितना भी pressure लगा लेना max to max उससे ज़्यादा gas adsorb नहीं हो सकती ये बात आप ऐसे समझो कि आप अगर आप bike चला रहे हो आपको highway खाली मिल गया है, आप बड़ा दें सुनना तो compare तो कि आप समझ सकते हो तो क्या मैं समझाना चाहरा हूँ highway खाली है, आपके आप में बाइक है, आप पूरा accelerator दे दिया है तो जब आप accelerator देते हैं कुछ समय तक तो गाड़ी की speed accelerate करती है, लेकिन एक समय ऐसा आता जाब आप पूरा खीच के accelerator पकड़ लेते हो उसके बाद speed आपकी constant हो जाती है, कुछ इसी तरह समझो कि gases पर low pressure region में आपका pressure जैसे इसे बढ़ाते आते हैं तो अप्रेशन करेट बढ़ता जाता है लेकिन एक ऐसा reason आता है जिसमें high pressure हो जाता है उस reason में जाके adsorption करेट बिल्कुल constant हो जाता है कि उससे जादा आप adsorption नहीं कर सकते हैं इसको बढ़ते हाई pressure reason जिसमें x upon m is directly proportional to the peaky power 0 यानि x upon m is constant ये k के बरावर हो जाता है इसका मतलब एक constant हो जाता है इससे जादा gas का adsorption नहीं हो सकता हो उम्मीद करता हो नहीं समझ में आगा होगा वहीं equation number 3 है हमारे पास add intermediate pressure हम बात करते हैं intermediate pressure की x upon m is directly proportional to 1 upon p की power 1 upon n यहाँ आप आपको बात करने वाले intermediate pressure पर x upon m जो होता है वो p की power 1 upon n के directly proportion होता है यह intermediate pressure में आपको थोड़ा सा करवेचा दिख रहा होगा यहाँ पर x upon m जो यह equation होती है इस condition में ज्यादा बेटर फोलो परता है काफी जादा और 1 upon n की जो value होती है वो 0 और 1 के बीच में यह लाई करता है उसकी रिच काफी अच्छी होती है तो उम्मीद करता हूँ आप लोगो यह फ्रेंडियो अच्छा लागा तो लाइक करिए शेयर करिए और कमेंट करके बताए क्या प्रॉब्लम आती है जो लोग वीडियो देख रहे हैं नई चैनल प्रायम को प्रीज प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे आगे आने वाला नोटिफिकेशन आपको जन्दी से मिल सकते है मिलते हैं आप लोगों से एक लिए वीडियो में तक लिए धन्यवाद